तो हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel physical education educator यानी कि पीई एजुकेटर में आप सभी बच्चों का फिर से स्वागत है। मेरा नाम है यश और आप आ चुके हैं मेरे फेवरेट यूट्यूब चैनल पे, जहां पे आपको पीई के बारे में एकदम बढ़िया तरीके से पढ़ाया जाता है। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि गाइस 50% से ज़्यादा लोग इस चैनल पर वीडियोज़ देखते हैं, उनको पसंद भी आता है, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे। क्यों भाई क्यों? देखो आपके सामने इमेज आई है यार, आधे से ज़्यादा लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया और वीडियोस देख रहे हैं। तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे इस प्यारे चैनल को। इतनी एफर्ट से पढ़ाता हूँ, इतना बढ़िया पढ़ा रहा हूँ मैं अभी, ठीक है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। तो हमारा चैप्टर चल रहा था TRAINING IN SPORTS, जिसके ऑलरेडी हमने चार वीडियोस कर लिए, जिन्होंने नहीं देखा प्लीज़ जाइए डिस्क्रिप्शन में मैंने चारों वीडियोस की लिंक डाल दी है। आज का जो वीडियो है वो बहुत ही बढ़िया है। आज हम देखेंगे स्किल्स, टेक्निक, स्टाइल, ये हर जगह काम आती है, ट्रेनिंग में नहीं। अभी हम लोग स्पोर्ट्स के बारे में बात करेंगे, लेकिन हर जगह हर फील्ड में काम आती है कि आपको किस स्किल से, क्या टेक्निक से उस चीज़ को करना है, क्या स्टाइल होनी चाहिए आपकी जिससे आपका ईजी वे में हो जाए और आपका काम भी हो जाए, ठीक है। तो इसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। स्किल का मतलब जान लेते हैं पहले हम। Ability to perform a whole movement, ठीक है, ऐसी एबिलिटी जिससे हम सारा मूवमेंट कर सकें, यानी कि सब कुछ कर पाए। Automatization of motor action, motor action यानी कि कुछ एक्टिविटी करने वाला जिससे कुछ एक्शंस हो। Level of effectiveness with which a movement और a motor action can be perform, अपनी वो इफेक्टिवनेस, अपनी बॉडी का वो पावर जिससे अपने ये सब जो एक्शंस है ये सब अपने हो पाए। Any action learn for a purpose and is needed to take part in activities. Of course अगर हमने फुटबॉल खेला है, सीखा, फुटबॉल खेलने के लिए जा रहे हैं तो ऑफकोर्स फुटबॉल का हमने सीखा होगा साइड किक कैसे मारते हैं, फ्रंट किक कैसे मारते हैं, अगर डिफेंडिंग करें तो डिफेंस कैसे करना है अपने को, ठीक है। तो जो भी सारे एक्शन है, जैसे क्रिकेट में तो आपको सिक्स मारने के लिए कुछ एक्शन करना पड़ता है, तो वो आपको एक्शन सीखा होगा आपने, तो आपकी स्किल्स, आपकी पावर, आपका मोटर एक्शन कितना यूज़ करोगे उस पर बेस होगा। जैसे shooting in basketball, service in tennis, overhead kick in football, ठीक है, ये सब चीज़ें होती है। अब जैसे कि आपको बैडमिंटन खेलना है तो बैडमिंटन में उछल के आपने पावरफुल शॉट मारना है आपको, तो इधर सामने वाला हार पाएगा तो आपको अपनी स्किल्स दिखानी है जिससे सामने वाला हार सके ईजी वे में, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन किया गया है स्किल्स का, बहुत टाइप के स्किल्स होते हैं, open skills, close skills, simple skills, complex skills, gross skills, fine skills. अब आप लोग सोच रहे होंगे सर इसको एलेबोरेट करके समझा क्यों नहीं रहे। मैं इसके इसके नहीं समझा रहा क्योंकि क्वेश्चन आंसर का जो हमारा वीडियो आने वाला है उसमें इनके बारे में इलाबोरेट है, तो प्लीज़ इसका क्वेश्चन आंसर वीडियो जो आएगा उसको मिस मत करना, उसमें मैं इसके बारे में पूरा बताऊंगा कि ओपन स्किल का प्योर डेफिनेशन क्या होता है। वैसे तो आपको एकदम ईजिली समझ आ रहा है कि ओपन क्या होता है, close, simple, complex, gross, fine, discrete skills, serial skills, continuous skills, individual skill, connective skill, co-active skills, interactive skills. Okay, ये 12 स्किल्स है, इसके बारे में मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स वीडियोस में बताऊंगा, पूरा एलॉबरेट करूंगा, तो प्लीज़ उस वीडियो को मिस मत करिएगा।
अब हम जानते हैं TRECHNIQUE का मतलब क्या होता है, ठीक है। Basic movements of any sport और इवेंट। अब कुछ बेसिक मूवमेंट्स होते हैं। अब आपको आगे चलना तो आता है, बचपन में आपने ये TRECHNIQUE सीखी होगी कि आपको राइट पैर फिर लेफ्ट पैर, राइट लेफ्ट या लेफ्ट राइट, यानी कि एक साथ दोनों कदम उछालो, अ, चलोगे कर नहीं सकते तो वरना चल नहीं पाओगे, ठीक है। एक एक कदम एक एक समय पे लेना है, ठीक है। तो ये सब बेसिक ऐसे स्पोर्ट्स के, जैसे मैं बचपन का बता रहा था एग्जाम्पल, ठीक है। ऐसे स्पोर्ट्स में आपको बेसिक मूवमेंट्स होते हैं। आपको बैडमिंटन के लिए राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट जाना पड़ता है बैडमिंटन को स्कॉक को उछालने के लिए, ठीक है। The way of performing the skill, आप किस तरह से अपनी स्किल को परफॉर्म कर रहे हो, ये आपकी TRECHNIQUE होती है। A skill can be perform by using more than one TRECHNIQUE. एक स्किल को परफॉर्म करने का आप अपनी एक से ज़्यादा टेक्निक्स को भी यूज करते हो, वो TRECHNIQUE खुद बनानी पड़ती है तो सीखी जाती है, ठीक है। A technique involve scientific and economical methods adopted to achieve top performance, ठीक है। वो अडॉप्ट की जाती है, यानी कि सीखी जाती है, जिससे आप अपनी परफॉर्मेंस को बेटर से बेटर बना सकते हो। जैसे दंगल मूवी देखी होगी आपने, तो गीता जो थी उसने अपनी जो टेक्निक्स थी वो अपने फादर से ली थी, तभी उसने अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दिया था, ठीक है। Selection of techniques by sports person. अब स्पोर्ट्स पर्सन अपनी टेक्निक्स को कैसे सिलेक्ट करता है, suits the level of player. अब उस लेवल को प्लेयर को सूट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्या उसके वो अपने जो लेवल होता है उससे ज़्यादा हो रहा है कि वो कर ही नहीं पा रहा बिल्कुल भी, उससे तो बल्कि उसका और लॉस हो रहा है, उससे और वो नीचे आ रहा है, तो ऐसा चूज नहीं करेगा जिससे उसका फायदा हो, जिससे उसकी इंप्रूवमेंट भी हो, वो लेवल वो चूज करेगा। इनहेंस प्लेयर ऑफ परफॉर्मेंस, जिससे उसकी प्लेयर की इनहेंस बढ़ेगी। Best at the given time within the rules, और वही वो चीज़ को उसी टाइम पे उसी रूल्स में कर भी पाए। ऐसा नहीं कि जिसमें टाइम ज़्यादा लग रहा है, ऐसा मैं कुछ कर रहा हूँ जिसमें फ़ायदा तो हो रहा है लेकिन टाइम ज़्यादा लग रहा है, क्या मतलब उसका टाइम लिमिटेड होनी चाहिए। अब नीट में आपको क्वेश्चन आता है, आपको लॉन्ग मेथड आता है, लेकिन आपको शॉर्ट मेथड यूज़ करना है। जे डबल ई नीट है, मेंस है, एडवांस है, सब कुछ, ठीक है। रूल्स, अब रूल्स को भी आपको फॉलो करना है कि यार मैं कोई भी रूल लगा रहा हूँ, मैं बस प्लस कर रहा हूँ उसको, मैं बोर्ड मास नहीं लगा रहा, बस मैं कुछ भी कर रहा हूँ, आ रहा है आंसर, आंसर तो गलत आएगा ना, बोर्ड मास यूज़ करो ना, ठीक है। मैं ऐसे आपको पढ़ाई के एग्जाम्पल दे रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है। आगे मतलब जानते हैं कि स्टाइल का मतलब क्या होता है, ठीक है। An individual expression of technique in motor action. एक बंदा अपनी TRECHNIQUE को कैसे दूसरों के सामने एक्सप्रेस कर रहा है। अब आपने देखा होगा कि धोनी को, एम एस धोनी को वो सिक्स मारता है, हेलीकॉप्टर शॉट, तो उसने अपने स्किल्स को कैसे दिखाया है कि भाई ये देख, ये मेरी TRECHNIQUE है सिक्स मारने की, तू मार के दिखा दे। उसने अपने सामने वाले को दिखाया कि तू ऐसा करके दिखा दे। अब नॉर्मल सिक्स मारोगे, अपना TRECHNIQUE भी दिखाओगे, सामने वाले को लगेगा नॉर्मल सिक्स ही मारा है, कौन सा इसने कुछ अच्छा किया। हेलीकॉप्टर शॉट आज नाम से जाना जाता है, क्यों? क्योंकि उसने अपनी TRECHNIQUE दिखाई है, ये लोगों को दिखाई है कि यार मैं देखो मैं कर सकता हूँ, तुम कर सकते हो क्या ये, ठीक है। Sports person due to specific physical and Psych physic and physical and biological capacities realise the technique in a unique personal way. और जो सामने वाला स्पोर्ट्स मैन है वो उसको यूटिलाइज करेगा, क्योंकि उसने भी कुछ सीखा है भाई अपनी लाइफ में। वो भी आज उस मुकाम तक है जहाँ पे धोनी है। जैसे सामने अपना कोई बॉलर है और यहाँ पे धोनी है, वो जो बॉलर है वो भी इंटरनेशनल प्लेयर है, उसने भी बहुत सीखा है भाई, वो भी ऐसे ही नहीं आया इस प्लेटफॉर्म पे। तो वो सामने वाले की जो TRICK है, यूनिक TRICK है, वो अपने पर्सनल वे में यूटिलाइज करता है, वो अपने हिसाब से सीखता है कि उसने जो सीखा है उससे सामने वो सामने, समझ रहे हो या कंफ्यूज हो रहे हो, समझ रहे हो ना कि वो कैसे उसको समझता है सामने वाले को, वो उसकी है। अब आप मेरे को क्या समझते हो, क्या समझ के नहीं सब्सक्राइब करते, वो आपको पता है, मेरे को नहीं पता, ठीक है। तो it is called his style, वो उसकी स्टाइल होती है कि भाई ये मेरी स्टाइल है, करके दिखा दे। माइकल जैक्सन मून वॉक करके दिखा दे, स्टाइल थी, अब तो कर सकते हैं, लेकिन ये स्टाइल थी उसकी। मून वॉक माइकल जैक्सन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ऐसे ही बहुत, अब लता मंगेशकर, उनका गला, ये उनकी स्टाइल है गाने की, कोई कॉपी करके दिखा दो, ठीक है। सबकी अलग अलग स्टाइल होती है, ये एक स्पोर्ट्स पर्सन में नहीं होती है, सब में होती है। इसके लिए जो टॉपिक था ये आपकी हर जगह काम आएगा, ठीक है गाइस। तो thanks for watching guys in this video, यहीं तक था स्किल TRICK स्टाइल, काफ़ी छोटा वीडियो था, काफ़ी ईजी वीडियो था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, एक प्यारा सा कमेंट कीजिए और यार सब्सक्राइब कीजिए। यार आप लोग सब्सक्राइब नहीं करो, वीडियो ऐसे ही देख रहे हो, आधे लोग वीडियो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे। मैंने आपको वो स्टार्टिंग में दिखाया था एक, ठीक है। तो यार कर दो यार सब्सक्राइब, क्या होगा, मेरा फायदा होगा, मेरे को प्यार मिलेगा, मेरे को मोटिवेशन मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा और, और अच्छी वीडियो आपके सामने लाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, तो चलिए good bye, have a nice day, have a bright future. और प्लीज़ गाइस घर पे रहिए, कोविड नाइन्टीन से सुरक्षित रहिए, घर पे रहोगे तो आप सुरक्षित रहेंगे, तो घर से बाहर ना निकलिए। Jai hind, Jai Bharat, good bye friends.